हेई गाइज वेलकम तुमाच चैनल स्टाडी को विजीनात आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी वीक्निस ओफ इंटरनाशनल लौ यानि की अंतराश्य विधी में क्या क्या कमिया है यह आज की वीडियो में हम कवर करेंगे तो दोस्तों अगर आप चैनल पढ़ना है जल्दी से हमारे चैनल स्टाडी को विजीनात को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो और दोस्तों जितनी भी मैरे वीडियो बनाई है इंटरनाशनल लौ की सारी वीडियो अगर आपको चाहिए तो वो सारी की सारी एक ही प्लेइलिस में मिलेंगी और उस अस्ट्रेविधी का मतलब होता है बहुत सारे रूल्स बहुत सारे रूल्स यानि की बॉड़ी ऑफ रूल्स जो की डिफरेंट कंट्रीज के बीच में जो अलग-अलग देशों के बीच में रिलेशन को राइगुलेट करते हैं संबंधों को नियंत्रित करते हैं वो सारे कमिया है इस बारे में तो इंटर्नाशनल लौ में सबसे पहली कमी तो यही है कि यह प्रॉपर्ली कॉडिफाइड नहीं किया गया है तो पहला सजेशन अगर इंटर्नाशनल लौ के लिए बोलें तो यही है कि इंटर्नाशनल लौ शुड़ वी प्रॉपर्ली कॉडिफाइड अच्छे से सही तबत किया जाना चाहिए international law को अगर मैं पहली कमी बताओ international law में क्या है तो international law की पहली कमी यही है कि international law में कोई effective law making authority नहीं है जो law का निर्मान करती हो जो विधी का निर्मान करती हो ऐसी कोई law making effective authority नहीं है international law में और नहीं international law में कोई effective machinery या फिर authority है जो कि international law के जो भी rules वगेरा है उनको enforce कराए उनको लागू कराए और international court of justice जो है उसको भी compulsory jurisdiction नहीं दियावा है तो international court of justice should be given compulsory jurisdiction तभी अच्छे से international law को implement कराया जा सकता है और next point के अगर हम बात करें तो next point यह कहता है कि international law में sanction नहीं है इसी वजह से इसको regard करते हैं हम कि international law एक weak law है कमजोर विदी है अब दोस्तों बात अगर में करू sanction की तो simply आपने अस्टिन की definition पढ़ी होगी उसमें बताया गया है कि law क्या होता है उसमें बताया है कि law का आदेश है command of sovereign है जो कि superior political authority के द्वारा enforce किया जाता है और backed by sanction होता है यानि कि भई simple सी बात है अगर आप किसी से कुछ काम करने के लिए कहोगे तो बहुती कम लोग होंगे जो काम का पालन करेंगे जब तक अगर आप यह नहीं कहोगे अगर आपने काम नहीं किया तो हम आ international law में नहीं है बट कुछ लोगों का opinion है कि public opinion international law का ultimate sanction है next अगर point की बात करें तो international law की सबसे बड़ी limitation तो यहीं है कि international law different countries का जो भी domestic jurisdiction है घरेलू छेतर अधिकार है उसमें इंटर्वेंध नहीं कर सकती है interfere नहीं कर सकती टांग नहीं आड़ा सकती है next point की बात कि तो next point यह कहता है कि international law बहुत सारे cases में fail हुआ है order और peace को maintain करने में तो यह सारी weakness आपकी international law में है और international law में नहीं कोई police system है जो की establish किया जाना चाहिए to check international crimes की international crime हो रहा है या नहीं और investigation करने के लिए international bureau of investigation भी होना चाहिए तो गहुत सारी चीज़ें हैं जो international law में लेक करती हैं international law में नहीं है तो यह सारी कम्या आपकी international law में है तो आज की वीडियो में हमने जाना international law में क्या क्या weakness है आपको यह वीडियो कैसे लगी मुझे comments करके बताएगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना दोस्तों के साथ शेर कर देना तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक बार description जरूर चेक कर लेना क्योंकि वहीं पर आपको जो लिंक मैंने दी है न प्लेलिस की उसी प्लेलिस में सारी की सारी international law की वीडियो आपको मिलेंगी so thank you friends for watching my video channel को subscribe कर देना वीडियो को like कर देना में देन नेक्स वीडियो में